RAJASTHAN में विधानसभा की 199 सीटों के लिए वोटिंग शुरू हो चुकी है। RAJASTHAN में विधानसभा की कुल 200 सीटें हैं, लेकिन एक सीट पर चुनाव स्थगित कर दिया गया है। निर्वाचन अधिकारी के मुताबिक अलवर जिले के रामगढ़ विधानसभा निर्वाचित क्षेत्र से बीएसपी के प्रत्याशी लक्ष्मण सिंह का 29 नवंबर को निधन हो गया था, इसलिए वहां का चुनाव स्थगित कर दिया गया है। वहीं बड़ी खबर अब CHHATTISHGARH और MADHYA PRADESH के बाद RAJASTHAN से सामने आ रही है। RAJASTHAN के कई जिलों से EVM खराब होने की शिकायतें मिल रही हैं। जालौर के पोलिंग बूथों पर EVM खराब होने के बाद लोगों ने हंगामा किया। बूथ नंबर 253 और 254 पर लोगों ने EVM मशीन खराब होने पर अपना गुस्सा व्यक्त किया। यहां भी काफी समय से वोटिंग रोक दी गई है। बताया जा रहा है कि पोलिंग बूथों से महिलाएं घंटों तक इंतजार के बाद घर लौट गईं। 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले इन चुनावों को बेहद अहम माना जा रहा है। अभी तक के सर्वे बता रहे हैं कि इस बार RAJASTHAN में मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे का ताज छिन सकता है और कांग्रेस की वापसी RAJASTHAN में हो सकती है। देखने वाली बात यह होगी कि इस बार जनता किसे अपना कीमती वोट देकर मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठाती है। Bureau report, National India News.
अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ताज़ा अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।